लगता है काला सागर में जेलेंस्की ने रूस के उपर बड़ा हमला करके बहुत बड़ी गलती कर दी है डिफेंस एक्सपर्ट्स दावा ये कर रही है कि ड्रोन युद्स से युक्रेंड रूस को हराना चाहता है लेकिन रूस ने इरान के साथ मिलकर बाजी पूरी तरह से पलट दी है काला सागर में युक्रेंड की पहली हार ने जेलेंस्की को कहीं का नहीं चोड़ा है Раз, два, три, हुआ! क्या 15 महीने बाद काला सागर में यो उक्रेन की पहली हार हो गई है आखिर यो उक्रेन के पहले सबसे आखिंगाती हमले को फुतिन की समत्री सेना ने कैसे माग दे दी है काला सागर में यो उक्रेन की पहली हां रूसी रक्ष़ा मंत्राले के लिए काम करने वाले ज्वेजदा टीवी चैनल के फुटेज में इस आधार पर दावा किया जा रहा है कि योकरेन के 300 आख्म घाती समुद्रे ड्रोन में से हमले करने बाले 3 समुद्रे ड्रोन को मार गिराया गया है 3 मार दिये गये 300 मरने बाले आकाश से जमीन तक और जमीन से समंदर का गूस योकरेनी गुद्ध कुस दौर में पहुंच चुका है जहाँ पर दोनों पंच एक दूसरे को मारने काटने पर उतारों है ड्रोन हमले शुरू से ही रूस योकरेन जंग का ऐसा बेमिसाल हत्यार साबित हो ए ड्रोन हमलों से खातक हमलों की शुरवाती योकरेन ने तुर्की के बने टीवी टू ड्रोन से की थी जिसने शुरू में रूस सेना के टार तो और हत्यारों को दबा करके रख लिया लेकिन जैसे ही रूस ने इरान के शाहिद 136, शाहिद 131 और अराश 2 से योक्रेनी सेना पर भायानक हमले किये तब से योक्रेनी सेना रूस के आतिधाती ड्रोनों के हमलों से तबाँ हो चुकी है यही वज़ह है कि अब एक भपिर से योक्रेन ने रूस को काला सागर में दबाँ करने के लिए इस बार समुत्री ड्रोन से रूस के समुत्री जासूसी जहाज इवान खुर्स पर भीशन हमला करने की कोशिश की लेकिन योकरेन के समुत्री ड्रोन रूस के इवान खुर्स टोही जहाज को तबाह करने से पहले ही खुद ही तबाह हो गया जरा रूसी रक्षा मंत्राले के लिए काम करने वाले स्वेजदा टीवी चैनल के इस वोटेज को देखिए जहाँ पर योगरेन का एक समुत्री ड्रोन यानि स्पीड बोर्ट हमला करने के लिए तेजी से आगे बढ़ रही है लेकिन तभी रूस की तरफ से भीशन गोला बारी ड्रोन पर होती है और गोला लगते ही योगरेन का समुत्री ड्रोन जोरदार धमाके के साथ तबाह हो जाता है दावा किया जारा है कि योगरेन के इस आत्मघाती ड्रोन ने दक्षणी काला सागर में तैनात रूस के जासूसी जहाज इवान खुर्स पर हमला किया था विसफोटकों से भरी योगरेन के आत्मघाती स्पीड बोर्ट का टार्गेट इवान खुर्स था जहाज से ठकराने के खुद सेकंड पहले रूस के जवावी हमले में स्पीड बोर्ट तबाह हो गई दावा किया जा रहा है कि रूस की गोला बारी में स्पीड बोर्ट के अगले हिस्से में लगे विस्फोटक में जैसे रूसी गोला लगा उसमें जबरदस धमाका हो गया खबर के मताविक रूसी जहाज पर हमला दक्षनी काला सागर के बोस फोरस स्ट्रेट इलाके में 40 समुद्री मीन दूर सुबर साड़े पांच बजे हुआ है दावा किया गया कि रूस का जहाज बोट तुर्की के समुद्रे इलाके में पाइपलाइम के बोनियादी ठाचे की रखपाली कर रहा था जब स्वाक्त उस पर हमला करने की पोशेश होई प्रोच्त कर भीका में।न फीर एंपिसी रहा था ब vive एंपोड़ एंपली इन्प्रेश बढ़िते हैं और इससे पहले क्रेमलिन में पुतिन के दफ्तर पर भी जोन हमला हुआ जिसे नाकाम कर दिया गया था तब भी रूस ने आरोप ये लगाया था कि युक्रेन के जोन ने पुतिन को मारने की कोशिश की थी अब सवाल उठता है बिल्कुल अब सवाल ये उठता है कि आखिर ऐसी क्या वज़ा है कि रूस युक्रेन दोनों ही एक दूसरे को जन्वे तभा करने के लिए बड़े पहमाने पर ड्रोन का इस्तमाल कर रहे हैं काला सागर में युक्रेन की पहली हाँ हम आपको आगे बताएंगे कि समंदर में रूसी जहाज पर आत्मगाती हमला करने वाली युक्रेन की स्पीड बोर्ट को क्यूं बेहत खदरनाग बताया जा रहा है लेकिन उससे पहले ये जान ली थे कि पिछले 30 से 40 दिनों में अचानक ड्रोन हमलों की बार क्यूं आ गई है इससे पहले क्रेम्डेन में पुतिन के दफ्तर पर भी ड्रोन हमला हुआ था जिसे नाकाम कर दिया गया था तब भी रूस में आरोप लगाया था कि योक्रेन के ड्रोन ने पुतिन को मारने की कोशिश की थी अब सवाल उड़ता है कि अखिरैसी ग्या वज़ा है कि रूस और योक्रेन दोनों ही एक दूसरे को जंग में तबाह करने के लिए बड़े पैमाने पर रूम का इसका सीधा सा जबाब कम पैसे, कम जोखिन मेरे दुश्मन का जबर दस नुकसा ना सलिदार्सकाम तक्टिक्सकाम नप्रावलेनी प्राटीने व्चरा प्रवेल नस्तुपातिली देश्ट्वे ना व्से लीनी बायवोग साफिक्सनावेनिया स्तरों प्रतेज़ोंस्ट्यू बोलेग 95 किलामेटर पाद्रजिलेने व वरुजोने सिल उक्राइने बलेप्र पर रख दी हैं। के आत्मघाथी ड्रोन का बोरी तरह से शिकार हो रहे हैं। योक्रेन के सामने दिखकत ये है कि इरान के आत्मघाथी ड्रोन पर जब तक योक्रेन हमला करने की कोशिश करता है। तब तक रूस और इरान के ड्रोन योक्रेन के दो खाने को तबाह कर डालते हैं। रूस और इरान के इन ही आत्मघाथी ड्रोन से बचने के लिए योक्रेन में स्टील के बड़े-बड़े बिंगर बनाए हैं। ताकि ड्रोन डाइरेक्ट तोप याद टैंक से तटराना पहें। स्टील के इन पिंगों को योकेन एक करसे तोप, टैंक और रोकेट के लिए कवच बना चुका हैं। जो इरान और रूस के ड्रोन से उन्हें बचाने में मदद करते हैं। स्रेथ्टों प्रोज़शने अबरोने तिचेनी सुतक पिरिखवाचेने सेम प्रोटिवर्डियोशन निह राकेट हार्म, अबना करलाता राकेट अ बल्शोई डालनेस्टी स्टोर्म शेडोव, और तकशे 10 रेक्टिवनी स्नर्यादव सिस्टेम जालप वग्ना हायमास। जंग में इरान की जोन रूस के लिए रामबान साबित हो रहे हैं। इतना खतरनाक है। इतना खतरना की जोना है। इतना खतरना की जालप वीजादाव रहे हैं। जमीन, आकाश और समंदर हर तरफ से ड्रोन हमले हो रहे हैं। अभी तक रूस ने ड्रोन हमलों से योकरेन को सबसे जादा नुकसान पहुचा है। पिछले 15 दिनों से रूस की सेना ने योकरेन की राजधानी की उपर 300 से जादा ड्रोन हमले किये हैं। इरान के ड्रोन रूस के लिए रामबान साबित हो रहे हैं। रूस के साथ साथ रूस के दोस्तों को दबा करने में जुटे हैं। लेकिन योकरेन में चल रहे मौजूदा हालाग को देखकर ऐसा लग रहा है कि रूस योकरेन को हरा देगा। क्योंकि योकरेन को अभी तक उतने घातक हत्यार नहीं मिल पाए हैं जितने उसे जंग जीतने के लिए चाहिए। और इसमें सबसे बड़ी रुकावच कहीं न कहीं इरान बन रहा है। जो योकरेन को सप्लाई होने वाले हत्यारों पर कड़ी नजर रखे हुए है। पुतिन के लिए इरान फरिष्टा बनता जा रहा है। काला सागर में योकरेन की पहली हार। इस वक्त इरान ने अपने हत्यारों के बंकर पूरी तरह से रूस के लिए खोल दिये हैं। इरान के टॉप जनरल चुन-चुन कर ऐसे हत्यार रूस को भेज रहे हैं जो अमेरिका और नैटो के हत्यारों को तबाह कर रहे हैं। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक इरान ने कैस्पियन सागर के रास्ते रूस को बहुत बड़ी संख्या में हत्यार गोला बारोद गुप्त तरीके से मौचा दिया है। रूस के लैंसे 3 कमीकाजे दोन, और इरानी दोन में मेलकर युप्रें के पेदाली स्वीज दी तोवखने को तबाह कर दालाए लैंसे 3 के बारे में दाबा क्या है की इसनी अमेरिका की M777 light weight hobbit जब तो को लाव यहा तकी अमेरिका की M109 इस 21-ї години 17-го травня по 5.30 ранку 18-го травня російські окупанти здійснили कілька хвиль ракетних атак із різних напрямків. Загалом випущено 30 крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. Із літаків стратегічної авіації 2, Ту-160 та 8, Ту-95, випущено 22 крилаті ракети Х-101, Х-555. हम लोगी बाद रूस किस तरह से पलतवार करता है?